नमस्कार दोस्तों, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2021-22 कला संस्कृति तूफान टेस्ट सीरीज चार में आपका स्वागत है। कला संस्कृति तूफान टेस्ट के फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा रचित ग्रंथ रूप मंडन का संबंध किस विषय से है? राजप्रसाद, मूर्ति कला, वास्तुकला और चित्रकला। तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मूर्तिकला। मूर्तिकला के लिए रूप मंडन का संबंध है, शिल्प शास्त्री मंडन का संबंध मूर्तिकला से है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीताराम, बदन सिंह और नानक राम चित्रकार चित्रकला की किस शैली से संबंध थे? बीकानेर शैली, किशनगढ़ शैली, जोधपुर शैली, नाथ द्वारा शैली। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा किशनगढ़ शैली। किशनगढ़ शैली से संबंधित हैं सीताराम, बदन सिंह और नानक राम चित्रकार। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, किशनगढ़ शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कुंभलगढ़ किला किस जिले में स्थित है? पाली, सिरोही, राजसमंद और उदयपुर। तो फ्रेंड्स, हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा राजसमंद। कौन सा? राजसमंद। राजसमंद जिले में कुंभल कुंभलगढ़ किला स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। राजस्थान में जलदुर्ग किस स्थान पर स्थित हैं? जलदुर्ग हैं वो कहां पर स्थित हैं? अजमेर, गागरोन, सिवाना और आमेर। तो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा गागरोन। गागरोन झालावाड़ में जलदुर्ग स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सालिम सिंह की हवेली और नथमल की हवेली राजस्थान के किस जिले में स्थित हैं? बाड़मेर, चित्तौड़, बीकानेर, जैसलमेर। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा जैसलमेर। सालिम सिंह और नथमल की हवेलियां राजस्थान के जैसलमेर जिले में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में जहांगीर के महल कहाँ स्थित हैं? पुष्कर, अजमेर, डीग, किशनगढ़। तो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा पुष्कर। जहांगीर के महल पुष्कर में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, धोलागढ़ देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? धोलागढ़ देवी का मंदिर बूंदी, भरतपुर, अलवर, कोटा। तो फ्रेंड्स, हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, अलवर। अलवर जिले में धोलागढ़ देवी का मंदिर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थानी ताराभात की ओढ़नी का पहनावा जिनमें प्रचलित हैं, वे हैं जाट महिलाएँ, दलित महिलाएँ, आदिवासी महिलाएँ, राजपूत महिलाएँ। तो फ्रेंड्स, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा आदिवासी महिलाएँ। आदिवासी महिलाओं में ताराभात की ओढ़नी का पहनावा पहना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लेग रक्षक एवं ऊंटों के देवता के रूप में प्रसिद्ध लोक देवता हैं देवनारायण जी, गोगा जी, पाबू जी, रामदेव जी। तो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा दोस्तों गोगा जी। कौन सा? गोगा जी। गोगा जी को प्लेग रक्षक एवं ऊंटों के देवता के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। संत मावजी का जन्म स्थल कौन सा है? चित्तौड़, कोटा, डूंगरपुर और उदयपुर। तो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, डूंगरपुर। डूंगरपुर में संत मावजी का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेणेश्वर मेले का आयोजन किस दिन किया जाता है? माघ पूर्णिमा को, वैशाख पूर्णिमा को, कार्तिक पूर्णिमा को, भाद्रपद पूर्णिमा को। तो फ्रेंड्स हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा माघ पूर्णिमा के दिन। माघ पूर्णिमा के दिन बेणेश्वर मेले का आयोजन किया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयपुर में जयपुर में तीज की सवारी कब निकाली जाती है? जयपुर जिले में तीज की सवारी कब निकाली जाती है? वैशाख में, चैत्र में, श्रावण में, भाद्रपद में। तो इनमें से हमारा जो करेक्ट आंसर है वो है श्रावण। कौन सा? श्रावण के महीने में तीज की सवारी निकाली जाती है जयपुर डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरह ताली नृत्य का संबंध किस जाति से है? भील जाति से, कामड़ जाति से, मीणा और कथोड़ी जाति। तो तेरह ताली का नृत्य किस जाति से है? कामड़ जाति से। कौन सी जाति से? कामड़। करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। कौन सा? B option. Next question की ओर चलते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की प्रथम महिला मांड गायिका कौन थी जिसे पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया? अल्लाह जिल्ला बाई, बन्नो बेगम, गौरीबाई और मांगीबाई। तो इनमें से हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा दोस्तों बन अल्लाह जिल्ला बाई। कौन? अल्लाह जिल्ला बाई को मांड गायिका का पद्मश्री पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंडावा क्यों प्रसिद्ध हुआ? मंडावा क्यों प्रसिद्ध हुआ? झील के कारण, अभ्यारण्य के लिए, मंदिरों के लिए और भित्ति चित्र के लिए।
इनमें से हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा भित्ति चित्रों के लिए मंडावा प्रसिद्ध हैं। किसके लिए? भित्ति चित्रों के लिए मंडावा प्रसिद्ध हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की आदिवासी महिलाओं में कटकी वस्त्र कौन पहनता है? विधवा महिलाएं, विवाहित महिलाएं और अविवाहित महिलाएं। यहां पर थोड़ा करेक्शन करना पड़ेगा, अविवाहित महिलाएं को क्या है? अविवाहित महिलाएं और उपरोक्त सभी। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों अविवाहित महिलाएं। कौन सा? अविवाहित महिलाएं, अविवाहित, अविवाहित महिलाएं। Thanks.